नमस्कार किसान भाइयों, TAC Agri Solutions में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं इफ़को की NPK 05234 के बारे में कि धान की फसल में अच्छा उत्पादन लेने के लिए कितने दिन पर इसका छिड़काव करना चाहिए। NPK 05234 का धान की फसल में प्रथम छिड़काव 40 से 50 दिन की अवस्था में कर देना चाहिए। इस समय छिड़काव करने से पौधों में कल्लों की संख्या बढ़ जाती है, उसके साथ साथ पौधे का वृद्धि एवं विकास भी अच्छी तरीके से होता है। और यदि किसान भाई तीन छिड़काव करना चाहते हैं तो पहले छिड़काव के बाद 10-10 दिन के अंतराल पे तीन छिड़काव कर सकते हैं। यदि हमारे किसान भाई दो ही छिड़काव करते हैं तो धान की फसल में दूसरा छिड़काव 60 से 70 दिन के बीच में कर देना चाहिए। NPK 05234 का छिड़काव करने के समय किसान भाई हमेशा यह ध्यान रखें, जब भी आप छिड़काव करें उस समय धान की फसल में फूल नहीं होना चाहिए। यदि आपके धान के फसल में फूल निकल आए हैं तो ऐसी अवस्था में छिड़काव ना करें। अक्सर में देखा गया है कि जिस धान की फसल में NPK 05234 का छिड़काव कर दिया जाता है उस खेत में पौधे की जो बाली की लंबाई है औसत लंबाई से लगभग बढ़ जाती है, जिससे उस बाली में दानों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो जाती है, जिससे हमारा औसत उत्पादन बढ़ जाता है। और जो सबसे दूसरी सबसे बड़ी बात है कि जो बालियां हैं वो एक साथ पक जाती हैं, जिससे हमारे किसान भाई को जो हार्वेस्टिंग करते हैं, कटाई करते हैं, उनको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ता है, एक साथ में तैयार हो जाती हैं। और तीसरी बात जो है, दाना चमकदार रहता है और सामान्य रंग का रहता है। खेत में छिड़काव के समय NPK 05234 की मात्रा की बात करते हैं तो 10 से 15 ग्राम प्रति एक लीटर पानी में घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। IFFCO NPK 05234 को लगभग आप सभी प्रकार के कीटनाशक दवाओं के साथ मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आपके धान की फसल में किसी भी प्रकार का कीट लगा हुआ है तो ऐसी स्थिति में आप NPK 05234 के साथ कीटनाशक दवा मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं, जिससे उसके साथ साथ कीट का भी नियंत्रण किया जा सकता है। खेती से संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जो भी किसान भाई आज हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार किसान भाइयों।